कोरोना काल में modi sarkar ने पकाए खयाली पुलाव, राहुल गाँधी। भारत के congress नेता राहुल गाँधी के द्वारा लगातार modi sarkar पर हमला किया जा रहा है। राहुल ने कोरोना काल के दौरान modi sarkar की विफलताओं को गिनाया और निशाना साधा। congress नेता ने ट्वीट किया कि कोरोना काल में भाजपा सरकार ने बस एक ही खयाली पुलाव पकाए हैं। राहुल गाँधी ने इस दौरान लिखा कि 21 दिनों में कोरोना को हराएंगे, आरोग्य सेतु ऐप सुरक्षा करेगा, 20 लाख करोड़ का पैकेज, आत्मनिर्भर बनो, सीमा पर कोई घुस नहीं पाएगा, स्थिति संभली हुई है लेकिन उसमें से बस एक ही सच था, आपदा को अवसर में बदला, हैशटैग पीएम केयर्स। गौरतलब है कि राहुल गाँधी लगातार modi sarkar पर हमला कर रहे हैं। राहुल ने सरकार द्वारा लागू लॉकडाउन को गलत बताया और कहा कि बिना किसी रणनीति के कोरोना से निपटा गया, इसी वजह से देश में इतने केस और मौतें हुई। साथ ही राहुल गाँधी ने प्रवासी मजदूरों को लेकर अर्थव्यवस्था के मामले पर सरकार की गलत नीतियां को भी निशाने पर लिया। राहुल की ओर से लगातार अर्थव्यवस्था के हाल पर वीडियो बनाकर ट्वीट किया जा रहा है, जिसमें वो अपनी राय रख रहे हैं। अगर पीएम केयर्स की बात करें तो congress की ओर से आरोप लगाया गया कि सरकार ने सच छुपाने की कोशिश की है, इसलिए इसकी जानकारी लोगों के बीच नहीं लाई जा रही है। संसद में भी विपक्ष modi sarkar को चीन और कोरोना के मामले पर घेर रहा है। बुधवार को राज्यसभा में इसको लेकर चर्चा भी होनी है। हालांकि congress नेता राहुल गाँधी अभी संसद सत्र में नहीं आ रहे हैं, क्योंकि सोनिया गांधी के मेडिकल चेकअप के लिए राहुल अभी विदेश दौरे पर है। India Hot Topics की रिपोर्ट।